और बारबंकिस दिला अस्पताल में वक्त पर ना तो इलाज मिलने से एक मरीज को हाट अटेक की चलते मौत हो गए और देवा थाना शेतर के चंदोली गाओं के रणविजे सिंग को सीने में दर्थ हुआ था और स्ट्रेचर ना मिलने पर परिजन उसे हाथों से उठा कर अस् और बन है डिप्टि-स्यम रुचेश पार्थ है किस अस्पताल का दो बार मौइना भी कर चुके हैं उनने भी हाट की डॉक्टर की कमी की बारे में बताया गया लेकिन किसी डॉक्टर की निए नहीं कुगे CMS ने कहा है कि अगर अस्पताल में हाथ की डॉक्टर कोते तो शायद मरीज की जान बच जाते है बरेली में अवैट पठाका फैक्टरी में हुए ब्लास्ट में तीन महिलाओं की मौत हो गई वहीं तमाम अधिकारी और SDRF की टीम मौके पर मौझूद है पोलिस प्रिशासन की टीम घटना स्थल पर निरिक्शन कर रही है और हादसे को लेकर सबूत जुटाए जा रहे है हादसे में तीन महिलाओं की मौत हो गई है वहीं पांच महिलाओं गंभी रुप से घायल है जुनका इलाफ चल रहा है बलास इतना तेज था कि आसपास के कई मकानों में इसका असा देखा गया चार मकान पूरी तरह से जमी दोज हो गए हादसे में सीम योगी ने दुख जताया और सीम योगी के नरदेश पर तमाम अधिकारी मौके पर मौझूद रहे राहत और बचाव का काम भी किया गया और हादसा बरेली के सिरोली थाना इलाके के कल्यानपुर गाउं में हुआ है है अधियारफ के टीम है यहां पर पहुचे हुए है यहां आईजी स्सपी और एडी जी भी मौके पर पहुचे हुए हैं और घटना इस तलका निरच्छां कर रहे हैं देखने वाली बात होगी और यहां के जो सबूत हैं वो भी इखटे किये जा रहे हैं फ्रेंसिक टीम भी पहुचे हुए है यह जो हसा हुआ है आपको दिखा दें कि यह किस तरय के से हसा हुआ है फुलिस यहांपर टीम आयो है है और लगातार यहां पर सर्च कर रही है कि किसी की बॉड़ी नहीं हो या कोई ऐसा जो पटाके थे वो यहां पर ना दवे हो तो HDRF की टीम है लगातार प्रयास कर रही है सारे अधिकारी हैं यहां पर मौझूद हैं और वो देख रहे हैं कि घटना कैसे हुई थी बताया जा आए कि यहां पर चार जो है घर छती गरस्त हुए हैं पूरी तरके से खतम हो गए हैं वहीं तीन महलाएं जो हैं उनकी मौत हुई है पांच महलाएं जिला सब्सक्राइब में पहुंच हुई हैं जिनका इलाज कर चला है बरेली से चितरेंजन सिंग नीज एटीन